ओई पिछले एपिसोड में आपने देखा के Free Fire World की शुरुवात कैसे हुई और Red Criminal Adam चाचा को कैसे मिला फिर उन दोनोंने साथ में मिलके पान की दुकान का बिजनेस टार्ट किया पर तभी Adam चाचा को पता चला के सबसे ज़्यादा पैसा तो Underworld में है फिर Red Criminal Adam चाचा को सबसे बड़े माफ्या के पास ले जाता है उसकी गेंग जोइन करने के लिए होई अब आगे होई शासा ये रहो हम पहुंच गए यही है वो बड़े माफ्या जिनकी मैं बात कर रहा था बहुत सॉल्टी है इनकी शहर में हाँ क्रिमिनल वो तो इनकी गेंग देखके ही पता लग रहा है बाबु मोसाई क्रिमिनल बताओ कैसे याद किया मुझे अरे इपू भाई ये मेरे सासा है और इनको ना Underworld जोइन करना है तो मैंने सोचा आपसे अच्छी तो किसकी गेंग हो सकती है तो मैंने सोचा आपसे मिडवाने लेआओ अच्छा बाबु मोसाई तुम मेरी गेंग जोइन करना चाहते हो तो बताओ कितने अपराध किये है तुमने किद्नेपिंग चोरी चकारी जमीन के कबजे वसुली वसुली ये सब तो किया होगा ना अरे नहीं वह सब तो नहीं किया क्यूंकि मुझे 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 नहीं मिला ना इन्होंने पान की दुकान शुड़ू कि थी इतना ही कॉरिफिकेशन है और हाँ एक दिन गेरेज में काम किया था फिर शेठ ने निकाल दिया लाट मारके ओचा तब तो मैं तुम्हें गेंग में नहीं ले सकता पहले अपना क्रिमिनल रेकॉर्ड बनाव यार अरे नहीं इपू भाई हमें निराश मत कीजिए मैं बहुत ही उमीदे लेके आया हूँ आपके पास आप मुझे कोई शोटा मोटा काम दे दीजिये तीरे दीरे में सब सीख जाऊंगा ठीक है चलो तुमें एंट्रेंज एक्जाम देनी पड़ेंगी मतलब की मेरा एक काम करना पड़ेगा अगर वो तुमने कर लिया तो मैं तुमें गैंग में ले लूँगा आ ठीक है बताइए क्या करना है सब्सक्राइब कर दो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और इंस्टाग्राम की लिंक कमेंट में है फोड़ो कर लो वहां मैं असी असी डालने वाड़ा हूँ बाबु मोसाई बहुत परमोशन कर लिया अब निकलो जाओ सब्सक्राइब कर दो निकला और मेरी बाबु का घर है मेरी बाबु का घर है मैं तो आता जाता रहता हूँ सुनिये न असूर भाई क्या आप हमारी एक हेल्प कर सकते हैं ओई पीगु भाई बोल पीगु भाई अपुन भी एनिमल का गेंग्स्टर है और बता क्या हेल्प चाहिए पीगू भाई वो हमें इस गेंग्स्टर के घर में चोरी करनी है तो आप बता सकते हो के अंदर कीतने लोग हैं ओई दो मिनिट रुक जाओ अभी वो गेंग्स्टर अपने अड़े पे जाने वाला है फिर उसकी बाबू घर पे अकेली होगी तो तब तुम चोरी कर सकते हो अड़े आदम शाशा पीगू भाई तो बहुत काम की चीज है पीगू भाई अपना नंबर देदेने हम कॉन्टेक में रहें गया ओई ठीक है ओई और बाबू चलो में चलता हूँ अपना ध्यान रखना आते वक्त समोसा ले आऊंगा अड़े शाशा वो देखो गेंग्स्टर तो अपनी काल में बेटके जाड़ा है सड़ो सड़ो यही मोका है आरे हुँ आरे हुँ इतनी क्योद और बेल बजा रहे हो बोलो क्या काम है हम सोड़ी करने आए है तेड़े घर पे सल सुपसे आप साइड में बैठ जा ओ मेरे घर पे चोरी करने आए हो सालो निकलो यहां से वरना गोली मार दूंगी अरे शासा भागो ये तो बहुत ही डेंजरो रठे गोड़ी मारे देगी चलो अब मैं अपना मेकप कर लेती हूँ अरे शासा यार मेरा प्लेन तो फेड़ हो गया अब क्या करेंगे ये टोईलेट नहीं मेरा तो हम हिपू भाई को क्या मू दिखाएंगे प्रिमिनल मेरे पास एक प्लेन है अब मैं जैसा बोलता हूँ वैसा ही करना अरे ये फिर से कौन आ गया हाँ बोलो क्या काम है आपको अरे बेहन जी हम प्रो टोईलेट प्लीनर है क्या आपके टोईलेट में नमक है साले क्या बोल रहा है नमक नहीं कीटानू जम्स और आपके तोईलेट में कीटानू है तो शिंटा मत कीजिए हम शाप कर देंगे आउ घर का टोईलेट दिखादेती हूँ अच्य से साफ करना और एक मिनेट हम तो हमरी बंधूक घर पर ही भूल गए, शाला फिर से घर वापस जाना पड़ेगा ये रहा टोइलेट अच्छे से साफ करना हा, कोई जमस न रह जाए अरे बेहन जी एकदम अच्छे से साफ कर देंगे, चिंता मत कीजी अरे यार महमान आये है आपके घर में, तो आप हमें साई पानी का नहीं पूसेंगी जाओ हाँ, हम दोनों के लिए साई बनाओ, और चिप्स भी लाना थोड़ी तब तक हम आपका टोइलेट अच्छे से साफ कर देते हैं, हाँ ठीक है चलो, मैं तुम दोनों के लिए चाई बना के लाती हूँ, हाँ अधरक वाली और ससुरा ई का, एक इसकी कार पड़ी है हमरे घर पे, और ये सामान भी पड़ा है, लगता है कोई सेल्समें नाया है चल क्रिमिनल टोइलेट उठा ले, यही सही मौका है, भाग जाते हैं अरे नहीं नहीं सासा याल, साई पीके जाएंगे हाँ डुको और बाबू, ये कोई सेल्समें नाया है, क्या हमरे घर पे है हाँ, वो टोइलेट लीनर आये है, फ्री में टोइलेट साफ कर दे रहे हैं और फ्री में तो कोई साफ नहीं कर डेटा वही, अठ्छे आदमी लगता है हाँ, वो अभी आपका टोइलेट ही साफ कर रहे हैं अब अगर चाई पीएंगे, तो मास्क उतारना पड़ेगा, पकड़े जाएंगे अरे, उस असुरे चोर है, अभी बताता हूँ सालो को हाँ, शाशा यार, ये तो मैंने सोचा ही नहीं सालो, तुमको गोली मार देंगे, अब ये क्या, हमरा टोइलेट चोरी हो गया, हम बरबार हो गये साशा यार, क्या ही टाइमिंग थी, बार बार बसे हाँ, क्रिमिनल, अगर वो गेंग्स्टर हमें देख लेता, तो पका गोली मार देता सासा ये क्या दीन आ गए है डोग आज कर टोईलेट सोरी करवा रहे है बताओ हाँ क्रिमिनल क्या करे करना पड़ता है अबे देख के बीच में कारा गई अबे सारे अंठा है क्या डिक्ता नहीं है रेडी सिगनल है फिर भी रोल क्रोस कर रहा है चल बार निकल सारे अभी तुझे बताता हूँ तेरी ऐसी की टेसी रह सिगनल विगनल मैं ना देखू सूँ अबे मेरे से जबान लडाता है तुझे पता भी है मैं कौन हूँ अबे मेरे भाई को मार रहा है और वो भी मेरे एरिय में रंगा, बिला, जॉन, लूकस, पीटर, पार्कर आजाओ सारे हाँ भाईया जी यही काट देंगे साले को अरे भाईया लडने जगलने में क्या रखा है हम भाई चाड़े में सब को ट्रोल कर लेटे है क्या बोलते हो नहीं नहीं तुने मेरे छोटे भाई पे हाथ उठाया है तो आज में वो हाथ इखाच दूँगा और शाशायार बसाओ अरे क्रिमिनल कितने सारे लोग है मैं कुछ नहीं कर सकता भई एक काम कर तुप चाप मार खाले फिर चलते है तो चलो भाई लोग अभी इन से मेरे भाई का हिसाब छुकता खोल लेते हैं अरे कोबरे क्या इन बच्चों के साथ हाथा पाई कर रहा है छोड़ दे इन बच्चों को और जा अपनी पानी पूरी बेच अरे ओ चाचा तुम हमारे रास्ते में मताओ औरना थुम को भी निप्ठा देंगे अभे ओ कोबरे तुम मुझे निप्ठाने की बात करता है तो चला जा रै भाईया भागो इसके पास तो घोड़ा से ठोक देगो बड़े आए मुझ से लड़ने वाले अरे ठेंक्यू आप तो पापा हो पापा सब लोग ड़के भाग दे आप से हाँ भई मैं तो बदमाशी में बाप हूँ इन सब का अरे तो फिर आज से आप मेरे भी पापा ठीक है ठीक है तो मेरे को तुझे भी गोली माननी पड़ेगी क्योंकि ऐसे नालायक बेट मेरे नहीं हो सकते अरे नहीं नहीं फिर रहने दो आच्छे आप मेरे ताओ ठीक है बन जाओ अच्छा तो फिर ठीक है बेटा वैसे ताओ जी यार आपकी इमत की दाद देनी पड़ेगी सामने 15-20 लोग थे फिर भी आप डरे नहीं अरे बेटा यही तो पावर है इस बंधू का सामने कितने भी लोग हो एक बार निकाल दो तो सब डर जाते हैं सही है यार हमें भी क्रिमिनल ऐसा कुछ रखना पड़ेगा ठीक है बेटा अगर कोई काम वाम पड़े तो याद करना ताओ वही आजिर हो जाएगा तो सड़ो ताओ जी अब हम सड़ेते हैं आपसे मिड़के अश्रा लगा और मुशीबत में आपको याद करेंगे आवाव बाबु मोसाई तुम तो बहुत ही जल्दी आगे काम करके तोईलेट आथ में आया कि नौई अड़े इपू भाई आप बोड़े और हम ना करे ऐसा कभी हो सकता है क्या है ये रहा हमारा माल कड़क है क्या बाथ है तो चलो आज से तुम मेरी गेंग में काम करोगे और बिनोद संदा सा गया है चोल काम पे लोग जा ठीक है भाई जी ओ बस पांच मिनिट रुको अभी इसका काम खतम करता हुँ आप बिनोद पर थोड़ा संभाल के हाँ बहुत कीमती चीज है हिप्पु भाई एक बाथ बुशू सोटा मू बड़ी बाथ है और अब तो हम आपके गेंग में भी है तो पूछ सकता हूँ आप या पूछना है बेस जीजक पूछो आप याड़ इतने बड़े माफिया हो के हमसे टोइलेट सोरी करवाते हो नई आड़े डेटे या फिर जाड़ियों में सड़े जाते हैं अरे नई क्रिमिनल ये माफिया है ना जाड़ियों में अच्छे नहीं लगते और उपर से इनको पूलीस भी हगे आथो पकड़ लेंगी अरे शासा वो रंगे आथो होता है अरे नहीं अक्ते अक्ते पकल लेगी ना तो अग्यास हुआ ना चुप करो तुम दोनों ये टोईलेट कोई टटी करने के लिए नहीं मगवाया है अशा तो फिर आपी बटाये क्यों मगवाया है टोईलेट हमें खबर मिली थी के इंडोनेसिया से एक बहुत ही कीमती चीज हमारे देस में आ रही है और वो चीज एरपोर्ट पे लोकेशन भाई को सोब दी गई थी फिर हमारे आदमी पीगू ने हमें बताया के वो चीज लोकेशन भाई ने अपने एक सबसे खास आदमी के गर पे रखवाई है और तुमने जिस घर में से ये कमोड चुराया वो वही गेंग्स्टर का गर था और पीगू ने उसके घर में एक पीगूरी पटाली थी और उससे उगलवा लिया के वो कीमती चीज कहां पर चुपाई है अच्छा तो क्या है वो इतनी कीमती चीज वो कीमती चीज इस टोईलेट में चुपा के रखी थी तुम खुद देख लो अड़े बापडे आदम साशा ये तो हीडे है हमने डाइमन से पहला हुआ टोईलेट चौड़ी किया हाँ बाबू मोसाई अगर मैं तुम्हें पहले ही बता देता के हीरे चौड़ी करने है तो तुमारा कॉंफिडेंस लेवल गीर जाता ना सही है याल हमने तो कर डिखाया सुनो अब तुमने लोकेशन बोस के हीरे चौड़ी कर लिये है तो वो अब तुमें नई छोड़े गवा अड़े बापडे टोब हम क्या करे अब तुमें एक ही चीज करना है मेरे दुस्मन और तुमारे दुस्मन लोकेशन भाई को खतम करना है वरना वो तुमें खुतम कर देगा ये तो पॉक की बात है औरे ये आपने हमें किस मुसिबत में डाल दिया अरे लोकेशन खाई तो आपके लेवल का गेंग्स्टर है उसे हम मामूरी आडमी कैसे मारेंगे हाँ मैंने सुना है वो तो समुद्रों के बीच अपनी क्रूज में रहता है अपने बोडिगार्ड्स के सहाथ जिनके पास मौडर्न वेपन्स होते हैं उसे मारना तो क्या सुना भी नामुम्किन है नहीं बाबु मोसा भूसे मारना तो क्या अवना वो तुमें नहीं चोलेगा